नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको बताऊंगा ग्रहों के देवता और उनके मंत्रालयों के बारे में। लेकिन इस जानकारी से पहले मेरा आप सबसे निवेदन है कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर दबाएं, जिससे आपको मेरी आने वाली वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज का विषय। सबसे पहले बात करते हैं ग्रहों के देवताओं के बारे में। तो दोस्तों, वैदिक ज्योतिष में नौ ग्रह होते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं सूर्य के बारे में। सूर्य के देवता अग्नि है, चंद्रमा के देवता जल है, वरुण है, ये वर्षा के देवता है। बुध के देवता भगवान विष्णु है, बृहस्पति के देवता इंद्र है। शुक्र के जो देवता हैं तो यहाँ शुक्र की देवी हैं शची देवी, ये इंद्र की पत्नी है। और शनि के देवता ब्रह्म है। राहु और केतु छाया ग्रह हैं, इसलिए इनके कोई देवता नहीं है। अब बात करते हैं ग्रहों के मंत्रालय के बारे में। दोस्तों, नौ ग्रहों को एक मंत्रालय के तौर पर देखा जाता है, तो उनमें अलग अलग सबके पद हैं। जैसे ग्रहों में सूर्य ग्रहों के राजा हैं, तो सूर्य को राजसी पद प्राप्त है। ऐसे ही चंद्रमा को भी राजसी पद प्राप्त है। तो सूर्य राजा और चंद्रमा रानी। अब मंगल, मंगल को सेनापति का पद प्राप्त है ग्रहों के मंत्रालय में। बुध, बुध को राजकुमार का पद मिला हुआ है। अब बात करते हैं बृहस्पति और शुक्र के बारे में। तो बृहस्पति देवताओं के गुरु हैं और शुक्र दैत्यों के गुरु हैं, तो इनको मंत्री का पद मिला हुआ है बृहस्पति और शुक्र को। अब शनि की बात करते हैं, तो शनि को पद मिला हुआ है सेवक का। अब बात करते हैं राहु और केतु के बारे में। तो राहु और केतु को सेना कहा जाता है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरी इस वीडियो से आपको एक अच्छी जानकारी मिली होगी। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।